हेलो दोस्तों, welcome to wit above par. तो आज का ट्रेडिंग सेशन रहा है तकरीबन एक से लेके डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ दोनों इंडेक्सेस पर, बैंक और BANK NIFTY की अगर हम लोग बात करें, NIFTY और BANK NIFTY की अगर हम लोग बात करें तो inside candle की फॉर्मेशन हुई है डेली चार्ट्स के ऊपर। अब यहाँ से जो एक्शन है उसको समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे किस तरीके के आज के स्टैट्स रहे हैं, साथ ही में क्या कुछ प्राइस एक्शन बता रहा है अब आने वाले कल के लिए, यानी कि कल किस टाइप का ट्रेडिंग हमें देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि डे आफ्टर टुमारो यानी कि 5 OCTOBER का दशहरा है, इसलिए मार्केट रहेंगे क्लोज। तो सिक्स्थ ऑफ OCTOBER की एक्सपायरी के लिए एक दिन कम है आपके पास में। एंड बिकॉज ऑफ दैट आज जो वॉल्यूम्स थे मार्केट में वो अगर आप देखेंगे, नोटिफाई करेंगे तो पिछले हफ्ते के, इनफैक्ट पिछले 10 दिन के लोएस्ट वॉल्यूम्स के साथ में आज ट्रेडिंग होती हुई दिखाई दी है। इसलिए आपने नोटिस तो जरूर किया कि आज का मार्केट डाउन साइड में रहा है, लेकिन 2 बजे तक कोई मोमेंटम नहीं था मार्केट के अंदर, पूरी तरीके से जीरो मोमेंटम के साथ में अप एंड डाउन एक रेंज के अंदर कामकाज होता हुआ दिखाई दे रहा था। Now coming on to the chart, सबसे पहले बात करते हैं कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर जो कैंडल थी वो एक बड़ी ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन थी और ऐसा लग रहा था कि शायद ये शॉर्ट कवरिंग है, क्योंकि बहुत लंबे टाइम से हमें सात आठ ट्रेडिंग सेशन से गिरावट देखने को मिल रही थी, तो माइट भी हो सकता था कि ये शॉर्ट कवरिंग का असर हो और एग्जैक्टली आज वो चीज जाकर यहां पर जस्टिफाई होती हुई नजर आ रही है। क्योंकि देखिए अगर ये बुलिश एंगल्फिंग कैंडल सेटिस्फाई होती तो डेफिनेटली यहां से इसके हाई ब्रेक होके ऊपर की तरफ मार्केट निकलता, बट इवेंचुअली हुआ क्या है कि inside candle की फॉर्मेशन यानी कि वीक सिनेरियो में हम लोग क्लोज हुए हैं, inside candle की फॉर्मेशन है। अब क्या होगा, अब सीन ये है कि देखिए inside candle का लो या हाई ब्रेक होते ही एक अच्छा मोमेंटम, एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा। यानी कि आज जो कूल ऑफ पीरियड आपको देखने को मिला है उसके बाद में अगर ये लो लेवल ब्रेक होते हैं तो डाउन साइड बहुत अच्छी निकल जाएगी, और अगर ये अपसाइड हाई ब्रेक होते हैं तो फिर अपसाइड के अंदर बहुत बड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो इसलिए मैं आपको बार-बार कह रहा था कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन का यानी कि फ्राइडे के मोमेंटम का ज्यादा पॉजिटिव साइड में उसको मत लीजिएगा, लॉन्ग साइड में पोजीशंस मत क्रिएट कीजिएगा, क्योंकि ये इवेंचुअली शायद आपको वाइप आउट होता हुआ दिखाई दे। अब सिचुएशन यहां पर क्या नजर आ रही है, ध्यान रखिएगा कि एक सपोर्ट लाइन मेरे पास में है 16,750 के ऊपर ये वाली, यानी कि कल के लो लेवल्स प्रीवियसली भी सपोर्ट का काम कर रहे थे यहां पर इन दो ओकेजन्स पर। अगर ये सपोर्ट निकलता है देन इन दैट कंडीशन आप देखिए आपके पास में 16,400 के लेवल्स आते हुए दिखाई दे जाएंगे। ये लेवल्स जो मैं यहां पर मार्क कर रहा हूं, ये ब्लैक लाइन, ठीक है, यानी कि यहां तक की गिरावट भी आपको आगे फर्दर देखने को मिल सकती है अगर 16,750 यहां पर डाउन साइड में निकल जाता है तो। तो ये आपको दिमाग में रखना है। अब मैं इसी एनालिसिस को 15 मिनट के चार्ट पर लेके चल रहा हूं, वहां पर समझने की कोशिश करते हैं क्या सिचुएशन रही है। आप देखेंगे यहां पर जो मोमेंटम क्रिएट हुआ, इनफैक्ट यहां पर आज जो ओपनिंग हुई है मार्केट्स की, इसको मैं मार्क करता हूं।
देखिए यहाँ पर आज ओपनिंग हुई, यानी कि ऑल टुगेदर अगर आप देखें तो एक छोटी सी गैप डाउन ओपनिंग आपको देखने को मिली है। मार्केट ने वहीं से सिंक होना शुरू कर दिया और पहला बेस आपके सामने क्रिएट हुआ 16,950 के ऊपर, ठीक है, 16,950 के ऊपर पहला बेस क्रिएट होता है। ये आज के डे हाई लेवल से यहाँ से मार्केट ने स्टार्ट किया था, ये ओपनिंग पॉइंट है एंड ये आज के डे हाई लेवल्स हैं। फाइन, यहाँ पर नी-, नीचे की तरफ आया, उसके बाद में ऊपर की तरफ जब जा रहा था तो इन बिटवीन कहीं हाई से पहले ही, आज के ओपनिंग लेवल से भी पहले, आज के हाई लेवल से भी पहले एक रेजिस्टेंस का सामना करने को मिला और ये लेवल थे 17,055 के, ठीक है। यहाँ पर रेजिस्टेंस बिल्डअप हुआ, मार्केट नीचे की तरफ आया, यानी कि क्या हो रहा था, नेगेटिव प्राइस एक्शन। तो आपने एक चीज देखी कि आधे दिन का ट्रेडिंग सेशन निकल गया, ना तो अपसाइड के अंदर एक हाई लेवल रेजिस्टेंस क्रॉस हो पाया, ना ही डाउन साइड के अंदर ही सपोर्ट लेवल क्रॉस हो पाए। एंड then eventually अगर आप देखें उसके बाद में और फर्दर एक लोअर लो की क्रिएशन, पहले आप देखिए ये वाला अगर हम प्रीवियस डे के हाई पॉइंट से कंपेयर करें तो पहले आपके पास में ये लोअर हाई बना, देन उसके बाद में फिर एक और लोअर हाई बनते हुए यहाँ पर उसके बाद एक स्ट्रेट फॉल रैली आपको देखने को मिली है। और रेंज जो ब्रेक हुई है वो इस कैंडल पे हुई है। ये कैंडल अगर आप देखें तो तकरीबन 2 बजे के आसपास की, यानी कि 2 बजे तक आपके पास में मार्केट में मोमेंटम नहीं था। देखिए जब मार्केट के अंदर मोमेंटम नहीं है ना, तब आप ऑप्शन बाइंग में पैसा नहीं कमा सकते, आपको ऑप्शन बाइंग में पैसा हमेशा खोना ही पड़ेगा। रेंज बाउंड मार्केट था, यानी कि आज का जो दिन था वो ऑप्शन सेलर्स का था। किसी ने 920 स्ट्रैडल डाला होगा, किसी ने दिन में 12 बजे के आसपास स्ट्रैडल डाला होगा, तो वो आज बहुत अच्छा पैसा कमा के गए होंगे ऑप्शन सेलिंग के अंदर। तो ये सिचुएशन जो बनती है लास्ट में आकर ये जो मोमेंटम हल्का सा क्रिएट हुआ, तब तक देखिए सारा काम ऑलरेडी फिनिश हो चुका था। लास्ट के एक घंटे में अगर पैसा आपने पीई बाय करके कमाया हो तो definitely I do really don't know, लेकिन यहाँ पर एक मोमेंटम जरूर क्रिएट हुआ लास्ट के टाइम में। अब ये जो सिचुएशन बनी है NIFTY के ऊपर, एक नेगेटिव सिनेरियो को दिखा रही है। अब यहाँ पर अगर आप देखें हमारे पास में जो नियरेस्ट सपोर्ट है वो 16,750 के आसपास का है। अब अगर इसी टाइप का वीक सिनेरियो के साथ में हम लोग ओपन हुए, देन हमारे पास में क्या सिचुएशंस बनेगी, थोड़ा उसको एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए मैं चार्ट को थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूं, यहाँ पर हमें थोड़ा सा और अच्छी तरह समझ में आएगा। आप एक चीज देख पाएंगे कि पिछले कई दिनों का लो लेवल है सोलह हजार सात सौ पचास, ये वाला। और अगर कल किसी भी सूरत में ये लेवल निकल जाता है, भले ही गैप डाउन ओपन खुलने के बाद में निकल जाए या फिर फ्लैट ओपन होने के बाद में ये लेवल्स निकल जाए, तो फिर एक बड़ी गिरावट के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। इनफैक्ट 15 मिनट के चार्ट पर अगर आप देखिए, मैंने जो जूम आउट किया है, मुझे यहां तक भी कोई लेवल दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन अगर 16,750 के लेवल निकलते हैं तो फिर एक शार्प फॉल आपको देखने को मिल सकता है और वो फॉल जो होगा एटलीस्ट 16,600 तक का होगा, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी प्रीवियसली भी डिस्कशन आपके साथ में कर चुका हूं। तो आप ये थोड़ा सा याद रखिएगा, 16,600 के जो लेवल्स हैं उसके ऊपर ही आपको यहाँ पर कोई सपोर्ट देखने को मिल सकता है। यहाँ पर मैं एक लाइन मार्क करने की कोशिश करता हूं, देखिए ये ला, इस वाली लाइन के ऊपर 16,600 एक अगला सपोर्ट बनेगा इंट्राडे के लिए 16,600। फाइन, पहला सपोर्ट है 16,750, यानी कि 150 पॉइंट नीचे और इसके अंदर डाउनसाइड खुल जाएगी अगर ये 16,750 को क्रॉस करता है। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा क्लियर है, कुछ भी समझने की ऐसी या फिर दिमाग लगाने की ऐसी जरूरत नहीं है जिसको देख के आप कंफ्यूज हो जाए। अगर फ्लैट ओपन होने के बाद में नीचे जाने लगता है, और याद रखिएगा फ्लैट ओपन होने से मेरा मतलब है कि अपने ओपनिंग पॉइंट से रेजिस्टेंस फेस करके, ठीक है, फ्लैट ओपन हुआ सपोज कीजिए यहां पर और अपने ओपनिंग पॉइंट से नीचे निकलने लगे तो 16,750 काटने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। लेकिन स्टिल क्योंकि देखिए 16,875 के आसपास की क्लोजिंग है, 16,875 के आसपास की क्लोजिंग जो आपको नजर आ रही है, ये 16,750 तक का भी एक अच्छा खासा मूव बना सकती है। तो अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में जाने लगे तो डाउन ट्रेंड में भी जाते वक्त आपको यहां पर पीई बाय कर लेना है। आपको पहले छोटे टारगेट दिखाई देंगे 16,750 के ऊपर, और फर्दर अगर इसको और नीचे की तरफ जाना है तो ये इस टाइप का नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाएगा, जैसे यहां पर नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाया तो अपसाइड में जाएगा। देखिए एक साथ ये क्रॉस नहीं कर सकता क्योंकि बहुत लंबे टाइम का ये सपोर्ट लेवल है। ये सपोर्ट लेवल I think अगर मैंने जो अभी आपको दिखाया तकरीबन 20-25 दिन का सपोर्ट लेवल है, तो उसको एक झटके में एक साथ क्रॉस नहीं कर सकता। यहाँ पर डेफिनेटली रिटेस्ट करने के लिए आएगा, और जब ये इस टाइप का नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाए तब आप डेफिनेटली फ्री होके पीई बाय कर सकते हो। एटलीस्ट 16,600 के लेवल आपको फर्स्ट शॉट में देखने को मिल जाएगा। ये सिनेरियो नेगेटिव साइड के अंदर है। इन केस अगर आज यूएस मार्केट अच्छे खासे ग्रीन साइन में बंद होते हैं, देन फ्लैट ओपन होके मार्केट ऊपर की तरफ अगर चलने लगता है तो हमारे लिए जो पहला रेजिस्टेंस बनेगा, देखिए वो थोड़ा सा यहाँ पर समझने की जरूरत है, वो एटलीस्ट ये लेवल्स बनते हुए दिखाई दे जाएंगे जो इस पॉइंट पर आ रहे हैं। इसको मैं फ्री हैंड नहीं, इसको मैं प्रॉपर मार्क करके आपको दिखाता हूँ। तो हमारे पास में जो लेवल्स आ रहे हैं, देखिए ये लेवल्स आ रहे हैं, ये एक लाइन मैंने और यहाँ पर मार्क कर दी है एंड इसको हम लोग रेड साइन में मार्क कर देते हैं बिकॉज ये रेजिस्टेंस की लाइन होगी। तो आज के अगर आप देखें 16,950 आज का पहला सपोर्ट बना था, ये वाला सपोर्ट की मैं बात कर रहा हूं, तो 16,950 जो है पहला रेजिस्टेंस लेवल होगा आर वन कल के लिए। ये अगर निकल जाए और इसके ऊपर पॉजिटिव प्राइस एक्शन हो या फिर यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी बन के फिर ऊपर की तरफ जा रहा हो, तभी हम लोग केवल कॉल बाय करेंगे, अदरवाइज हम लोग कॉल बाय नहीं करेंगे, याद रखिएगा। चांसेस ज्यादा है कि मार्केट नीचे की तरफ पहले जाएगा उसके बाद अपसाइड में जाएगा। तो लेवल आपके पास में 16,950 के ऊपर निकलते आपको यहाँ पर बाय कर लेना है। एंड उस कंडीशन के अंदर देखिए मुझे ऐसा लगता है आज के जो हाई लेवल्स हैं वो आपके कहीं टारगेट्स हो सकते हैं। डेफिनेटली अगर उसके ऊपर निकलता है तो एक अच्छे टारगेट आपको मिलेंगे। तो ये आपके लिए इंट्राडे टारगेट्स हो जाते हैं। इनकेस अगर NIFTY गैप अप ओपनिंग कर देता है तो गैप अप ओपनिंग के अंदर सिनेरियो क्या है, 16,950 के ऊपर अगर गैप अप हो रही है, यहाँ कहीं अगर गैप अप हो रही है मान के चलिए, तो उसके बाद क्या होगा, NIFTY अपसाइड में जाएगा, वापस से नीचे जरूर आएगा एक बार। अगर इसको ऊपर की रैली रिज्यूम करनी है तो एक बार रेजिस्टेंस फेस करके नीचे की तरफ आएगा एंड इसको जब टेस्ट करके वापस ऊपर जाने लगे और ओपनिंग लेवल्स को क्रॉस कर दे, तब आप यहां पर सीई बाय कर सकते हैं। उस कंडीशन में भी आपको एक अच्छे खासे टारगेट देखने को मिलेंगे। एटलीस्ट ये सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड तक के लेवल्स आपको उस कंडीशन में देखने को मिल सकते हैं। तो हमने तीनों कंडीशंस देख ली। अगर गैप अप होता है तो क्या रहेगा, फ्लैट होता है तो क्या रहेगा, गैप डाउन होता है तो क्या रहेगा। ठीक है, दिमाग में केवल लेवल्स याद रखने हैं। ये सिनेरियो तो जब, अ, डेफिनेटली जब कल बनेगा तो ऑटोमेटिकली आप समझ जाएंगे कि लेवल्स जो मैंने बताए वो याद रखिएगा। 16,950 का एक लेवल मैंने आपको बताया, 16,600 का डाउन साइड में टारगेट बताया है, 16,750 का ये वो क्रूशियल सपोर्ट बताया जिसके ब्रेक होने के बाद में एक फ्री फ्लो आपको यहाँ पर डाउन साइड देखने को मिल जाएगी। तो ये सारे लेवल्स अगर याद रखेंगे तो फिर एक अच्छी ट्रेड ले पाएंगे। This is all about Nifty. Now चल हम लोग BANK NIFTY के ऊपर चलते हैं। BANK NIFTY में भी देखिए डेली चार्ट पर सिमिलर सिचुएशन है। ये एक inside candle की फॉर्मेशन है। इनसाइड बार बहुत ही ज्यादा एक सटीक आपको कंडीशन बताता है मार्केट की, और ये जो इंट्राडे ट्रेडर्स होते हैं बहुत अच्छी तरीके से इसको यूज करते हैं। अब इसके बाद में याद रखिएगा अपसाइड के अंदर भी मोमेंटम आ सकता है, डाउन साइड के अंदर भी मोमेंटम आ सकता है। तो it all depends कि ये जो गिरावट के बाद में ग्रीन कैंडल बनी है अपसाइड के अंदर, ये एक पुल बैक होके वापस BANK NIFTY नीचे की तरफ जा रहा है या फिर यहां से फर्दर रैली ऊपर की तरफ रिज्यूम हो रही है। तो it all depends upon this inside candle की कल की क्लोजिंग इसके लो के नीचे आ रही है या फिर इसके हाई के ऊपर आ रही है, ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। अब चलिए इसको भी हम लोग 15 मिनट के चार्ट्स पर थोड़ा सा देख लेते हैं किस टाइप की सिचुएशंस आपके सामने आती हुई दिखाई दे रही हैं। देखिए यहां पर भी ऑल टुगेदर पूरी तरीके से नेगेटिव कैंडल की formation, I mean negative scenario के अंदर क्लोजिंग देखने को मिल रही है। अब अगर हमारे पास में BANK NIFTY के अंदर कल फ्लैट ओपनिंग होती है, यहां पर ओपनिंग होती है 37,980 के आसपास जो आज की क्लोजिंग प्राइस है 15 मिनट की कैंडलस्टिक चार्ट पर, तब आपको क्या करना है? देखिए अगर नेगेटिव मार्केट का सिनेरियो रहेगा, एसजीएक्स NIFTY आपको नेगेटिव ओपनिंग दिखाएगा, तो जाहिर सी बात है कि BANK NIFTY भी नीचे की तरफ सिंक होता हुआ दिखाई देगा। एंड उस कंडीशन के अंदर अगर ये अपने ओपनिंग लेवल्स को ब्रेक करके नीचे जा रहा है, या तो प्राइस एक्शन बना के जाएगा या फिर एकदम से स्ट्रेट फॉरवर्ड नीचे जाएगा, तब आपको देखिए यहाँ पर पहले जो टारगेट मिलेंगे वो एटलीस्ट इन लेवल के आसपास मिलेंगे। ठीक है, छोटे टारगेट्स हैं लेकिन याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। इसको भी हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग यहाँ पर फ्री हैंड मार्क नहीं करते, इसको हम लोग प्रॉपरली मार्क करेंगे। आप देखिए ये टारगेट्स मैं एक लाइन मार्क कर रहा हूँ यहाँ पे, this one, ये मैंने मार्क कर दी है।
ये हो गया एक सपोर्ट 37,850, 37,850। तो छोटा जो टारगेट होगा वो पहला आपको यहाँ पर अचीव होता हुआ दिखाई देगा इस पॉइंट के ऊपर। जाहिर सी बात है कि अगर नेगेटिविटी रही मार्केट में तो उसके ऊपर मार्केट, अ, BANK NIFTY ओवर होते हुए और नीचे फर्दर जाने की कोशिश करेगा। एंड उस कंडीशन में क्लियरली आज के जो ये लो लेवल, सॉरी जो कल के लो लेवल्स है वही आपके लिए एक सपोर्ट का काम करेंगे, यानी कि 37,400। बहुत ज्यादा उम्मीद है कि देखिए अगर नेगेटिव सिनेरियो रहा कल के दिन भी तो 37,400 अचीव होंगे, यानी कि टारगेट 2 जो है इंट्राडे के वो डेफिनेटली अचीव होंगे और उसके बाद में और एक फर्दर नेगेटिव सिनेरियो अगले, अ, दिन के लिए मार्केट के अंदर जनरेट हो जाएगा। तो याद क्या रखना, यहाँ पर लेवल ध्यान दीजिए, इसके नीचे अगर, अ, बेसिकली मार्केट जाता है फ्लैट ओपनिंग के बाद में, तब आपको इसको निकलने का वेट करना है। जैसे ही यहाँ पर कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन होता है, सपोज कीजिए यहाँ से खुला, फिर इसके टकरा के ऊपर की तरफ गया और फिर नीचे की तरफ आ रहा है, देन आपको यहाँ पर पीई बाय कर लेना है, फाइन। और उसके बाद में फ्री फ्लो एक बहुत अच्छे टारगेट्स आपको देखने को मिलेंगे, एटलीस्ट 200 प्लस पॉइंट के टारगेट्स आपको उस कंडीशन में देखने को मिल जाएंगे। और इस 200 पॉइंट में से आप जब भी कंफर्टेबल लगे वॉल्यूम्स के हिसाब से अच्छे खासे बार बन रहे हो, आप वहां पर 80-90 पॉइंट ट्रैप कर सकते हो पॉजिटिव साइड में, आई मीन, uh, प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर, और यहां से एक ट्रेड बना सकते हो। In case, in case flat open होकर मार्केट ऊपर की तरफ निकलता है तो क्या सिनेरियो है? तो पहला जो सपोर्ट लेवल है हमारे पास में वो ये है, ठीक है। तो 38,000 आप ये समझिए 180 के लेवल सपोर्ट लेवल है। यहां पर जाने के बाद में एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनेगा, तब हम लोग सीई बाय करेंगे, ठीक है। उस कंडीशन में हम लोग सीई बाय करेंगे। और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशंस के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो एक रेजिस्टेंस ऑब्जर्व हो रहा है इन लेवल्स के आसपास, और वो लेवल्स हैं 38,380 के। यानी कि अगर आप यहां से भी, आ, कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट से, तो भी आपके पास में 200 पॉइंट्स ट्रैप करने का मौका रहेगा। एटलीस्ट 200 पॉइंट्स BANK NIFTY जरूर जाता हुआ दिखाई देगा उस कंडीशन में, अगर 38,180 पार हो जाता है तो। तो ये लेवल्स मार्क करके रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने फ्लैट ओपनिंग की कंडीशंस देख ली हैं। जिस टाइप का नेगेटिव सिनेरियो है, ऐसा लगता है कि अगर ये नेगेटिव सिनेरियो जारी रहा तो गैप डाउन भी हो सकता है। गैप डाउन के अंदर सिचुएशन क्या है कि ये 37,850 के नीचे अगर ओपन होता है तो यही लेवल रेजिस्टेंस बन जाएंगे, और रेजिस्टेंस की तरीके से काम करेंगे तो मार्केट टकरा के यहां से नीचे आएगा। और जैसे ही अपने ओपनिंग पॉइंट से नीचे जा रहा हो, वॉल्यूम्स अगर इस टाइप के दिखाई दे रहे हैं, आपको बिल्डअप दिखाई दे रहा है, तब आप यहाँ पर पीई बाय करके चल सकते हैं। एंड उस कंडीशन के अंदर भी आपको एटलीस्ट ये लेवल्स एज अ टारगेट देखने को मिल जाएंगे जो 37,400 के हैं। तो उस कंडीशन में भी आपको क्लियर कट आपको देखने को मिलेगा कि नीचे की तरफ जा सकता है। लेकिन एक चीज समझने की कोशिश करेंगे कि देखिए इतनी जबरदस्त गिरावट हो रही है, मार्केट अगर गैप डाउन होने के बाद में नीचे की तरफ जा रहा है तो फर्दर 200-400 पॉइंट्स एक साथ नहीं जा सकता है।
जाहिर सी बात है बीच में हॉल्ट लेगा, तो अगर यहाँ से आप पीई बाय कर रहे हैं तो आपका जो टारगेट है वो कम से कम छोटा, मतलब प्रीवियस टारगेट से कम हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर जो टारगेट देखने को मिलेगा तकरीबन एक सात सौ या एक सौ बीस पॉइंट के टारगेट देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि 37,600 पर भी हॉल्ट लेने की मार्केट कोशिश कर सकता है। आप देखिए किस तरीके का बायर्स ने यहाँ पर रिजेक्शन कैंडल्स की फॉर्मेशन कर रखी है। तो इसको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो लेवल है, ये जो पर्टिकुलर एरिया है, ये एरिया एक्चुअली में आज बायर्स ने इसके ऊपर कंट्रोल किया है। इन आई मीन कल अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बायर्स का पूरी तरीके से कंट्रोल था। यहाँ पर आने के बाद में मार्केट एक बहुत अच्छी तरीके से शूटअप भी कर सकता है। तो इट ऑल डिपेंड्स कि सस्टेनेबिलिटी किन लेवल्स पर आ रही है। 37,600 पर सस्टेनेबिलिटी आ रही है या फिर 37,400 पर सस्टेनेबिलिटी आ रही है। तो डाउन साइड में निकलते हुए आपको छोटे टारगेट्स ट्रैप करने, बिकॉज बहुत बड़े टारगेट इसलिए नहीं मिलेंगे। प्रीवियसली भी आप देखिए तो कम से कम चार सौ से छह सौ पॉइंट की गिरावट यहाँ पर आपको BANK NIFTY में देखने को मिल रही है। तो इसको थोड़ा सा समझ के चलना है। Now coming on to that point कि अगर हमारा BANK NIFTY गैप अप हो जाता है 38,200 के ऊपर की हमें अगर ओपनिंग मिलती है, समवॉट अगर हियर यहाँ पर कहीं ओपनिंग मिलती है, तो उस कंडीशन में देखिए मोमेंटम जो शुरुआत में हाई होता है तो जिस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर NIFTY खुलता है, जिस पर्टिकुलर तरीके से खुलता है, यानी कि अगर गैप अप खुल रहा है या फिर गैप डाउन भी खुल रहा है, लेकिन शुरुआत की तीन चार कैंडल जो मोमेंटम दिखा रही है उसी मोमेंटम के अंदर मार्केट भागता हुआ नजर आता है और किसी सर्टेन पॉइंट पर जाकर रेजिस्टेंस फेस करके फिर नीचे गिरने लगता है। और तब हमें एनालाइज करना है कि ये जो रेजिस्टेंस लेवल डेवलप हुए हैं और जो ओपनिंग पॉइंट हमारे पास में है, इसके अंदर हम लोग क्या रिलेशन बना सकते हैं। यानी कि अगर रेजिस्टेंस फेस करके नीचे की तरफ आ रहा हो तब आपको ध्यान देना है कि क्या ओपनिंग लेवल सपोर्ट का काम कर रहे हैं। अगर सपोर्ट का काम कर रहे होंगे, वॉल्यूम्स हैवी होंगे, तब आप यहाँ पर कॉल बाय करके चल सकते हैं। देन उस कंडीशन में आपको आराम से 100 से 150 पॉइंट का मूव ट्रैप करने के लिए मिल जाएगा। इजीली आप यहाँ से 100 टू 150 पॉइंट का मूव देख सकते हैं। अगर वापस से देखिए रेजिस्टेंस से टकरा के नीचे की तरफ आ रहा है, तब ये रेजिस्टेंस बहुत अच्छी तरीके से एक्ट करेगा एंड उस कंडीशन में आपको सीई यहाँ से एग्जिट कर देना है, जो भी प्रॉफिट हो रहा हो, एंड फिर आपको इंतजार करना है कि कौन सी रेंज को ब्रेक करने के लिए BANK NIFTY तैयार है। डाउन साइड में जो आपने लोएस्ट रेंज देखी है उसको ब्रेक कर रहा है या फिर अप साइड में जो रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक कर रहा है, एंड उसी की डायरेक्शन में आपको मूव बनाना है। तो यहाँ पर अगर देखिए रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आता है, फिर पॉजिटिव प्राइस एक्शन बना रहा है, इसको नीचे नहीं जाने दे रहा, तब आप कॉल बाय कर सकते हैं। ये रेजिस्टेंस लेवल ही आपके टारगेट हो जाएंगे। उस कंडीशन में अगर इन बिटवीन कहीं पर रेजिस्टेंस फेस करके नीचे की तरफ जा रहा है तो एसएल आपको देना भूलना नहीं है। अगर आप 100 पॉइंट्स ट्रैप करने की कोशिश कर रहे हैं तो 50 पॉइंट का एसएल आपके पास में रहना चाहिए। फाइन, ऐसा भी हो सकता है इस टाइप के एक नेगेटिव प्राइस एक्शन बना के इस ओपनिंग लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक करता हुआ दिखाई दे। अगर ऐसा नेगेटिव प्राइस एक्शन है तो आप फिर पीई बाय करेंगे एंड उस कंडीशन में भी आपको इस लाइन के ऊपर का एसएल देना है और टारगेट जो है वो आज के क्लोजिंग लेवल्स रह सकते हैं, यानी कि 37,980 की। इस टाइप से आपको गैप अप, गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग के अंदर पोजीशन बनाने का मौका मिलेगा NIFTY और BANK NIFTY के अंदर। आई होप ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। नाउ Coming on to the US markets, US markets के अंदर आज बहुत ज्यादा वोलैटिलिटी थी। अगर आप यूएस फ्यूचर्स की बात करेंगे, तीनों इंडेक्स सुबह जो है बहुत हल्के से ग्रीन साइन के साथ थे, फिर नेगेटिव हुए, फिर ग्रीन हुए, फिर नेगेटिव हुए, इस टाइप का सिनेरियो चलता रहा। लेकिन अब जाकर एक फर्म ग्रीन साइन दिखाई दे रहा है, क्योंकि सुबह जो परसेंटेज ऑफ ग्रीन साइन थी वो थी तकरीबन 0.2% से लेके एंड 0.7% तक की, जो बार बार नेगेटिव साइड में टर्न आउट हो रही थी। लेकिन अभी अगर आप देखें यूएस 30 में 1.38, यूएस 500 में 1.33 एंड यूएस टेक जो है, जो NASDAQ के लिए होता है, वो होगा देखिए तकरीबन 1% ऊपर। तो ये ऑल टुगेदर जो सिनेरियो है काफी हद तक पॉजिटिविटी वाला दिखाई दे रहा है। तो माइट बी एक गैप गैप अप ओपनिंग वहां पर दिखाई दे, यानी कि पॉजिटिव ओपनिंग वहां पर दिखाई दे और हमारे मार्केट इसको एक पॉजिटिव एक्शन की तरीके से लें। तो अभी मार्केट ओपन होने में टाइम है, लेट्स सी किस तरीके का मूव रहता है। Now coming on to the Nifty contributor contributions, and यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक चीज यहाँ पर uh, मैं आपको दिखा रहा हूँ, F I As and D I trading activity. तो सरप्राइजिंगली आज इस डाउन मूव के अंदर एफ I As ने तकरीबन 600 करोड़ की बाइंग करी है। ये अपने आप में एक बहुत पॉजिटिव बात है कि जब मार्केट इतना जबरदस्त डाउन है तो यहाँ पर 600 करोड़ की एक कंसीडरेबल बाइंग आ रही है एफ I As की तरफ से, जिसकी उम्मीद नहीं थी। तो अगर यहाँ पर एफ I As buying कर रहे हैं, इट मींस कि अभी तक जो उन्होंने सेलिंग करी है, सितंबर मंथ की जो सेलिंग है वो अंडर प्रेशर ही थी एंड माइट भी जब भी मौका मिलेगा यहां पर मार्केट को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा एफ I As की तरफ से, एक बहुत पॉजिटिव टर्न अराउंड दिखाई दे रहा है। जबकि डी I As ने 423 करोड़ की सेलिंग करी है। तो ये फिगर अगर बढ़ती है तो मार्केट देखिए फिर सेवेंटी सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड को नीचे की तरफ नहीं ब्रेक करेगा, उससे ऊपर ही कहीं ना कहीं हमारे पास में एक स्ट्रॉन्ग बिल्डअप, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये अपने आप में एक पॉजिटिव बात है। आज के जो सबसे बड़े ड्रैगर्स रहे हैं उसके ऊपर निगाह डालना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसके अंदर अडानी के स्टॉक्स हैं। अडानी एंटरप्राइजेस आप यहां पर देखिए 8% की गिरावट दिखा रहा है, 9% की, 10% तक की यहां गिरावट रही है। अडानी पोर्ट्स में देखिए तो यहां पर तकरीबन 4.5% दिखा रहा है। अडानी टोटल गैस में जाइए तो वहां पर भी एक बड़ी गिरावट है, यानी कि अडानी ग्रुप जो कंपनीज हैं वो आज यहां पर बहुत ज्यादा डाउनसाइड दिखाती हुई नजर आई हैं। इसके अलावा अगर हम लोग देखेंगे तो जो टॉप गेनर्स रहे हैं उसके अंदर ओएनजीसी एंड डिफेंसिव सेक्टर जो है, यानी कि जो हमारा फार्मास्यूटिकल सेक्टर है वो रहा है। आज ऑल टुगेदर जो एफएमसीजी सेक्टर है वो बिल्कुल नेगेटिव साइड में था, वहां से कोई सपोर्ट नहीं मिला है। ये ऑल ओवर डेटा है। OPTION CHAIN पर आते हैं, क्लियरली हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर सिचुएशन क्या है। 17,000 के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग बिल्डअप है, एक लाख दो हजार कॉन्ट्रैक्ट्स, एक लाख साठ हजार टोटल कॉन्ट्रैक्ट्स, ठीक है। इट मींस कि 17,000 को क्रॉस करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यही मैंने आपको बात बोली थी कि अगर सस्टेनेबिलिटी आई तो यहां पर देखिए ज़बरदस्त तरीके से ओआई बिल्डअप होगा, चेंज इन ओआई यहाँ पर हुआ है। सत्रह हज़ार को क्रॉस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। कोई बड़ी क्लोज अगर यूएस मार्केट में होती है तो सत्रह हज़ार यहाँ से क्रॉस होता हुआ नजर आएगा एंड उस कंडीशन में सत्रह हज़ार एक सौ एक अल्टीमेट रेंज हो सकती है। क्यों? क्योंकि देखिए अगले दिन की छुट्टी होगी तो लोग ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे। Upper range would be seventeen thousand one hundred at the max, मुझे ऐसा लगता है कल के लिए रहेगी। क्लियरली दिखाई दे रहा है पुट साइड के अंदर जिस तरीके से पुट राइटर्स का यहाँ पर जो कन्विक्शन है वो लूज हो रहा है, यानी कि डाउन साइड के अंदर हर जो सपोर्ट है वो ब्रेक होता जा रहा है। उसके हिसाब से अगर आप देखें तो यहाँ पर नीचे के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं काफी अच्छी तरीके से। Sixty thousand, sixteen thousand eight hundred पर आप देखिए जो इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल था, सेवेंटी एट थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स रह गए हैं बारह हजार कॉन्ट्रैक्ट्स निकलने के बाद में। सोलह हजार सात सौ पचास कल का सपोर्ट लेवल है, अगर ये ब्रेक हो जाता है देन फिर देखिए यहाँ पर एक अच्छी खासी गिरावट आपको देखने को मिलेगी। तो अपसाइड के अंदर चांसेस कम है, लेकिन डाउन साइड के अंदर मुझे ऐसा लगता है सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक जाने के चांस होंगे, क्योंकि सोलह हजार सात सौ के बाद में अगला जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आ रहा है। तो मैं लोएस्ट रेंज जो है वो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की देना चाहूंगा NIFTY के लिए। Now coming on to the bank Nifty, bank Nifty के ऊपर भी नजर डाल लेते हैं। देखिए तो BANK NIFTY की क्लोजिंग थर्टी एट थाउजेंड पर आ रही है। अब थर्टी एट थाउजेंड से ऊपर देखिए हमारे पास में क्या सिचुएशन है, साइकोलॉजिकल लेवल्स हैं ये थर्टी एट थाउजेंड। यहाँ पर सपोर्ट मिला तो एक अच्छी तरीके से रनअप आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन हमें ये चीज़ देखनी है कि हमारे पास जो प्रोमिनेंट एक ज़बरदस्त कॉल राइटिंग हुई है वो हुई है। देखिए चेंज इन ओआई कहाँ पर हुआ है, जहाँ पर इक्यानवे हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स हो गए, तो हमारे पास ये लेवल्स आ रहे हैं थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड के, अड़तीस हज़ार पाँच सौ के वो लेवल्स हैं जहां पर रेजिस्टेंस फेस होकर BANK NIFTY वापस नीचे की तरफ आ सकता है। तो अल्टीमेट अपर रेंज जो है मेरे हिसाब से थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रहनी चाहिए कल के लिए। एंड इन बिटवीन भी अगर आप देखेंगे तो आपको thirty eight thousand two hundred and thirty eight thousand four hundred के ऊपर पीरियोडिकली स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलता रहेगा। Now coming on to the put side, puts के अंदर क्या सिचुएशंस है, वहां पर भी वही देखिए क्लियरली किस तरीके से पुट राइटर्स का जो कॉन्फिडेंस है वो हिल रहा है। अब थर्टी एट थाउजेंड पर यहाँ पर तेरह हजार कॉन्ट्रैक्ट्स माइनस होकर तकरीबन पचपन हजार कॉन्ट्रैक्ट्स बचे हैं। इसके नीचे अगर BANK NIFTY निकलता है तो ये दो स्ट्राइक प्राइस आप देखिए जहां पर माइनस में नहीं है, यानी कि थर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड तक तो एक अच्छा खासा सपोर्ट मिलेगा BANK NIFTY को, लेकिन अगर ये निकल गया तो फिर देखिए यहाँ पर हर एक स्ट्राइक प्राइस पर कॉन्फिडेंस लूज होता हुआ नजर आ रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर मैं साइकोलॉजिकल लेवल पकड़ता हूं थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यहाँ पर सिक्सटी फाइव थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स का एक स्ट्रांग हुआ ही है। तो मैं ये चीज इजीली यहाँ पर देख पा रहा हूं कि अगर थर्टी एट थाउजेंड डाउन साइड में निकले, थर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड नहीं संभाल पाए तो थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक के भी लोअर लिमिट आपको लोअर रेंज देखने को मिल सकती है बैंक में।
तो ये हज़ार पॉइंट की रेंज मुझे लगता है BANK NIFTY में रह सकती है। NIFTY और BANK NIFTY के अंदर इस तरीके से आपको कोई भी ट्रेड बनानी चाहिए। थोड़ा सा संभल के पोजीशन साइज को आपको देखना है क्योंकि वॉल्यूम्स कम कल भी रह सकते हैं। लेट्स सी किस टाइप का मोमेंटम वहां पर क्रिएट होता है अपसाइड के अंदर या डाउन साइड में। आई होप पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। कोई भी कंफ्यूजन हो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं मिलता हूँ बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं हर दिन आपके लिए लेके आता रहता हूँ। मिलता हूँ बहुत जल्द स्टॉक स्पेसिफिक वीडियो में जो आज की होगी आई थिंक मोटर सेक्टर यानी कि ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर, क्योंकि ऑटो सेल्स डेटा रिलीज हुआ है। तो लेट्स सी क्या सिचुएशन रहती है। बहुत जल्द मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.